दोस्तो अगर आप समस्तियत शास्त्र में ये जानना चाते हैं कि निवेश की अधानना क्या होती है, मतलब निवेश किसे कहते हैं और साथ में आप ये भी जानना चाते हैं कि निवेश के कितने परकार होते हैं यानि कि इस्ते निवेश क्या होता है, मालसूची निवेश क्य क्या होता है, सकल निवेश क्या होता है, और मुल्य हराश की अफदर्णा को भी साथ में आप समझना चाते हैं, तो ये वीडियो आप पूरा अंतर तक देखें, क्योंकि दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद, आप पो समस्तिय अर्शास्त्र वे निवेश की और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो सब्सक्राइब करना तो बिल्खुल भी ना भूलें. तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको बता जिता हूँ, कि मैं इस पहले चैक्टर में कौण-کौण से टापिक पढ़ा चुका हूँ और कौन-कौण से टापिक पढ़ा हूँगा गए।। चल कि. तीसरे पार्ट में दोस्तों मैंने उभोगता वस्तूँ और पुंजिगत वस्तूँ के बीच में अंतर को बताया था चौथे वीडियो में यानि चौथे पार्ट में मैंने उभोग वैकी अवधाना और उसके घटकों के बारे में रख्या की थी कि मैं आज आपको क्या-क्या पढ़ाने वाला हूँ जिससे आप मेरे साथ अंतर तक बने रहें दोस्तों सबसे पहले हम निवेश के अर्थ को समझेंगे फिर दोस्तों हम देखेंगे कि स्थी निवेश और मालसुची निवेश क्या होता है इनके बीच के अंतर को जानेंगे फिर हम ये देखेंगे कि इस्थी निवेश और मालसुची निवेश की कैसे गणना की जाती है फिर दोस्तों हम देखेंगे कि सकल निवेश और निवल निवेश के बीच के अंतर को समझेंगे फिर दोस्तों हम देखेंगे कि मुल्य हराश यानि स्थिर पुंजी के उभोग यानि पुनेस्था पनलागत इसका क्या मतलब होता है और मुल्या रक्षित कोश क्या होता है एक उधारन की साहिता से समझेंगे तो दोस्तो मेरी आपसे request है video आप अन्तक जरूर देखें क्योंकि ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important है दोस्तो मैं आपसे ये request कर रहा हूँ ये video आपके लिए पहुत ज़्यादा important है और ये exam के point view से आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगी तो चलिए हम सबसे पहले ये जानते हैं कि निवेश आखिर क्या होता है देखिए निवेश के परिभाशा को समझने से पहले मैं आप कुछ basic concept समझाना जाता हूँ देखिए दोस्तो निवेश और उपभोग दोनों के दोनों वेश है देखिए वेश मतलब खर्चा यानि expense दो वेश हमारे दो परकार के होते एक होते अपभोग और एक होता है निवेश अब दोस्तो इन दोनों के बीच के अंतर को आपको बहुत अच्छी तरह के समझना पड़ेगा तबी ये वीडियो आपको समझ में आएगा तो देखिए दोस्तो अगर आप बजार से किसी भी वस्तू किसी भी सेवा का क्रे करते हैं फरंतो अपनी व्यक्तिकत अवशक्ता के पूर्ती के लिए तो वो आपका अपभोग कैलाएगा बहुत ही सिंपल सी बात है मैंने पिछले वीडियो में बहुत अगर डेटेल में ये बात बताई है तो अगर एक व्यक्ति बजार से किसी भी वस्तू या सेवा का क्रे करता है अपनी व्यक्तिकत अवशक्ता के पूर्ती के लिए तो वो उसका उपभोग वय कैलाएगा क्या कैलाएगा दोस्तों उपभोग वय कैलाएगा परन्तु जब एक व्यक्ति या व्यक्तियों का समू बजार से किसी वस्तू या सेवा का क्रे करता है अपनी व्यत्तिगत अवशक्ता के पूर्ती के लिए नहीं, अपने वैपारिक अवशक्ता के पूर्ती के लिए, या फिर भविश्य में लाब कमाने के उपदिश्य के लिए, या दोस्तों अपने अंधन में ब्रकत के लिए, यानि बढाने के लिए, तो दोस्तों वो उसका निवेश कहलाएगा जैसे मैं अगर एक एक एक्जांपल दूँ अगर मैं बजार से कोई भी वस्तू खरीता हूँ जो मेरी व्यत्तिगत अवशक्ता के संतुष्टी करेगी तो वो उपभोग कहलाएगा परन्तु अगर मैं कोई बजार से कोई वस्तू या सेवा कहीता हूँ जो मेरी व्यत्तिगत अवशक्ता की तो पूर्ती ना करे परन्तु मेरे वैपारिक अवशक्ता की पूरा करे तो वो मेरा निवेश कहलाएगा तो बहुत ही सरल सी बात है कि दोनों के दोनों उपभोगो या निवेशो दोनों ही खर्चे हैं परन्तु ये हमारी व्यत्तिगत निर्मान की एक प्रक्रिया है अत्रुआ पुंजी की स्टॉप में विल्दी की एक प्रक्रिया है तो दोस्तों इस डाफिनिशन को समझने के लिए आपको ये समझना पढ़ेगा कि आखिल ये पुंजी क्या होती है मैंने आपको बहुत पहले बताई थी कि हमारे पास चार कारक सेवाई होती है हमारे पास चार कारक सेवाई होती है जो कि यही कारक सेवाई हमारी क्या कलाप यह उत्पादन के कारक उत्पादन के कारक बोलू यह उत्पादन के सादन बोलू एक ही बात है और हमारे कारक सेवाएं ही उत्पादन के कारक होते हैं और यह होते हैं दोस्तों चार आपको पता है पहली है श्रम, दूसरी है पूंजी, तीसरी है भूमी और चौती है उद्गम यानि इंटरप्राइज तो दो उस्तों देखें, उपभोग और सरी, श्रम, पूंजी, घुमी और उद्गण ये चारों के चारों क्या है? कारकसेवा हैं, इनी के माध्यश का प्रियोग करके हम किसी वस्तिया सेवा का निर्माण करते हैं, यानि उत्वादन के कारक हैं यहाँ पे आप देख सकते हो कि पूंजी लिखावा है तो दोस्तों निवेश क्या है पूंजी निर्माण के प्रक्रिया पूंजी निर्माण की प्रक्रिया क्या क्या क्योंकि आभी आपको मैंने बताया कि पूंजी बहुती महत्तपूर उत्पादन का कारक है तो क को पता है यह भाली बात, कि business करने रिए हमारे पास कुछ ना-कुछ पैसा होना चाहिए, वो जो पैसा होता है न, धोसतों, वो ही हमारी पुढ़ी होती है, और दस मशीने खरीदी, दस करोड की मान लेजिए, तो दोस्तों उन मशीनों का, उस प्लांट का, मैं बार बार प्रियोंग करके जूते बनाता रहूँगा और विहार में बेशता रहूँगा, जूते बनाता रहूँगा, विहार में बेशता रहूँगा, तो दोस्तों मशीन तो मैंने एक बार खरीदी, प्लांट मैंने एक बार खरीदा, परंतु दोस्तों मैं उसका बार बार क्या करूँगा, उसका इस्तमाल करके मैं बार बार क्या करता रहूँगा, उससे पैसा बनाता रहूँगा, तो निरीश क्या है, एक उंजी निर्मान की फ्रक्रिया, क्योंक कि कोई भी प्लांट है या कोई भी मशीन है किसे कैसे खरीद हो गया पैसे से वो पैसा आप ये क्या प्लांट और मशीन आपके घर में ये क्या आपकी व्यक्तिकता अवशक्ता के पूर्ती कर रहे हैं नहीं ये आपकी वेबसाइट अवशक्ता को पूर्ती कर रहे हैं तो ने परएबर उट्वादन प्रकृया में प्रयोग करके पैसा बनाता रहेगा तो मैं उबेस करता हूं कि आपको ये निवेश के अर्थ को समझ में आगिया कि निवेश क्या है आखी निवेश पूंजे निर्मान की प्रक्रिया है अत्वा पूंजे के स्टॉक में व्रदी से है पूंजे का स्टॉक मतलब बड़ी-बड़ी मशीने प्लांट ये जितनी भी चीजे जिनका हम बार-बार उत्पादन प्रक्रिया में प्रियोग करके हम क् कुछ example लिख रखे हैं कि उत्पादन के उत्पादन के उत्पादित कारकों के स्टॉक को पूंजी कहा जाता है मैंने भी आपको बताया कि श्रम पूंजी भूमी और उद्गंग ये चारू के चारू दोस्तों हमारे क्या है उत्पादन के कारकों अगर हम इनको संग्रित करके रखते हैं तो वही चीज क्या कहलाती है पूंजी का स्टॉक कहलाती है और दोस्तों ये जो मानव निर्मित मानव कृत वस्तूएं ये जो मशीन है दोस्तों ये जो बड़ी-बड़ी मशीन है अत्यादूनिक मशीने आपको पता है कि आज के बेट में एक से एक बड़ी-बड़ी मशीने ये किस ने बनाई है मानवों ने बनाई है और ये जो मानव मिर्मित मशीने है ना इनी काम बार-बार उत्पादन प्रक्रिया में प्रियोग करके पैसा बनाती रहते हैं अब यहां के तीसा पॉइंट मैंने लिखा है कि उत्पादकों की उत्पादन शम्ता में ब्रदी करता है क्योंकि दोस्तों जितना एक उत्पादक के पास प्लाट और मशीन भी होगी वो उतना ही जादा उत्पादन करेगा जितना जादा उत्पादन होगा उतना ही जादा व प्रकारू की तो देखे सबसे पहले आता है कि निवेश तो मैंने आपको बता दिया कि निवेश क्या है एक पूंजी निर्मान की प्रक्रिया है यानि पूंजी निर्मान का मतलब प्लांट मशीनरी बड़ी बड़ी मशीने बड़े बड़े प्लांट लगा के हम उत्पादन प्रक्रियाब मतब बस्तू तता सेवाओं का निर्माण करते हैं उनको बेचते हैं मार्किट में और उनसे प्रॉफिट कमाते हैं तो निवेश तो आपको ये बात समझ में आगे होगी अब दोस्तों जिरा देखिए इस्थे निवेश क्या होता है और माल सुची निवेश क्य उत्पाद को दुआरा इस थिर संपत्तियों से स्टॉप में व्रदी करना है जैसे कि plant और मशीन वी तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सी बात एक होते है हमारे current asset और एक होते हमारे fixed assets यह जो हमारे fixed assets है ना बहुत ही सिंपल सी बात जो बड़े-बड़े machine होते हैं बड़े- के दोराब कोई बी उत्पादक, कोई भी फार्म, कोई भी विक्रेता, बड़ी-बड़ी मशीनों पे, बड़े-बड़े प्लांट पे जो पैसा के क्छ करेगा जिसका वो उत्पादन परक्रियां में अनिक बार लगा, तार प्रियोग कर सकता है, सालों साल प्रियोग कर सकता है, वो ही दोस्तों हमारा किलाता है स्थेल निवेश स्थेल निवेश का मतलब है कि जब पैसा बहुत जादा मात्रा में खर्च करना होता है जैसे कोई भी मशीन है जो एक करोड की हो दो करोड की हूँ, पचास लाग की हूँ, बीस लाग की हूँ, मोटा पैसा आपको खर्च करना पड़ेगा, पर ऐसा नहीं है कि आप वो मशीन खरीद होगे, वो दस दिनी चलेगी, वो दस साल, बीस साल, पच्छी साल, पचास साल तक भी आप उसका प्रियोप कर सकते हो, इस अगर आप कोई उत्पादक बाजार से बड़ी-बड़ी मश्रीन, बड़ी-बड़ी प्लांट खरीटता है अपने वेफसाइक उपदेश्चे के लिए जिनका वो बहुत बार प्रियोग कर सकता है, अनेक बार प्रियोग कर सकता है उत्पादन प्रक्रिया में और पैसा बना स ऐसा ही स्थेव निवेश कहलाता है अब बात करते हैं माल सूची निवेश क्या होता है अब माल सूची निवेश के मैंने अर्थ को यहाँ पर लिखाया कि किसी एक समय पर उत्पादकों के पास जो स्टोक होता है जिसमें तियार वस्तु है अर्ध तियार वस्तु है और कि जब एक व्यक्ति या व्यक्तियों का समू बविश्य में लाब कमाने के उग्देशी से अपना किसी वस्तु या सेवा पर जो पैसा खर्च करता है उसे उसका निवेश कहती है निवेश को दो भागों में बाटा जा सकता है पहला है स्थेव निवेश दूसरा है मालसूची निवेश स्थेव निवेश में तो हम बहुत बड़ी मात्रा में पैसा खर्च करते हैं इसमें दोस्तों हमारी उत्पादन प्रक्रिया में जो स्थेव निवेश होता है न यह उत्पादन प्रक्रिया में अनेक बार प्रियूग किया जा सकता है, जबकि माल सूची निवेश क्या होता है, यह recurring nature का होता है, यानि यह daily basis का होता है, जिसमें हमारी तियार वस्तुएं होती है, तियार वस्तुएं जो हम plant और machinery का प्रियोग और श्रम का प्रियोग करके हम वस्तुएं तियार करते हैं, अब भई माल सूची inventory stock कहते हैं से inventory, तो inventory क्या होता है, जिसमें हमारी तियार वस्तुएं भी आ जाती है, जो बजार में बेचने के लिए तियार है, और आधी जो अर्द तियार वस्तुएं जो कि अभी बनी नहीं है पूरी तरी के से, और कच् माल है, इने हम बहुत जल्दी बजार में बेच कर पैसे में बदल सकते हैं, तो natural सी बात है कि निवेश क्या investment equal to six plus current है दोस्तु, तो देखिए अगर हम स्थेर परिंच संपत्तियों पर पैसा खच करें, जो कि बहुत जादा मात्रा में होता है, इनकी केमत बहुत साधा होती है, तो वो तो मारा स्थेर निवेश कहलाता है, पर अंतु दोस्तों, अगर हम कच्चा माल हो गया, त्यार वस्तु होगी, अर्थ त्यार वस्तु होगी, तो इन पर जो पैसा खच्चा जाता है, वो हमारा माल सुची निवेश, यानि inventory, stop investment कहलाता है, यह मारा fix investment है दोस्तों और ये हमारा inventory है तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तों ये बात भी आपको उसमझ में आई होगी अब बढ़ते हैं आगे देखिए अब हम ये समझते हैं कि इस ते निवेश जो है और जो माल सोची निवेश है ना उनकी गड़ना कैसे की जाती है हमें ये जानना है कि वही एक ल आज तक देश में कुल इस्थी निवेश कितना हुगा क्योंकि जितना जादा इस्थी निवेश में बढ़ोतरी होगी उतना ही दोस्तों उत्पादन चमता बढ़ेगी उत्पादन चमता बढ़ेने से रोजगार बढ़ेंगे रोजगार बढ़ेंगे रोजगार तो वो मतब देश के लिए खराब होगा पर आप यह जानना चाहता हूं मैं कि इसके हमें गढ़ना कैसे करनी होती है तो बहुत इस्टिक्पल देखिए इस्टिर निवेश इक्वल टू होता है एक लेखा वर्ष के अंत में एक लेखा वर्ष के अंत में उत्पादकों की परि आज ती साथ मशीने पहले सुरवात होने से पहले यानि सुरवात में ती पाच और अंत में होगी साथ तो कितनी मशीनों में विर्दी होई दो मशीनों में तो नैच्छल सी बात देखिए मेरे अगर मान दीजे पूरे भारत देश के पाद दस मशीने रही अंत में सुरवा में इसे पारम को घटा दोगे यानि आप देखोगे कि एक लेखा वर्ष के दौरान उत्पादकों के पास हंत में कितनी मशीने प्लांट हैं उसमें से आप आरम में कितनी थी यानि सुरुआक्ट में कितनी थी अगर घटा होगे तो आपको एक लेखा वर्ष के दौरान परिंट सपत्यों के स्टॉक में वर्दी कितनी हुई है ये बात आपको समझ में आवे होगी ये जैसा कि मैंने आपको एक्जाम्पर दिया अब दोस्तों हमें माल सुची निवेश की गणना कैसे करनी है बहुत ही सिंपल माल सुची निवेश रिप्रेजेंट करता है करेंट रिप्रेजेंट को और इसंति ही निवेश करता है हमारा एक्से शेंट को बहुती सिंपल सी बात है दोस्तों इन पर की जाने वाला जो आप थे зрit के लिखन अब फि— दोस्तों देखे ये भी अंत है अंत पहले आरंब बात में दोनों को मैंने इसलिए साथ साथ लिखा है कि एक लेखा एक लेखा वर्ष के अंत में माल सुची स्टॉक माइनस एक लेखा वर्ष के आरंब में माल सुची निवेश को घटा दिया जाए तो दोस्तों आपको क्या म में लेगा माल सूची निवेश यानि आपको inventory जो आ है वो आपको मिल जाएगा जिसमें देखिए दोस्तों क्या है एक लेखा वर्ष के दोरान माल सूची स्टॉक में परिवरतर तो दोस्तों इसी परकार से हम माल सूची निवेश और इस्ते निवेश की क्या कर सकते हैं निवेश के अंतर को आपको जरूर समझना पड़ेगा जो कि जब तक आप सकल निवेश और निवेश के अंतर को नहीं समझोगे जो दूसरा चैप्टर है जिसका नाम है रास्ट्याए की गणना उसे समझने में आपको काफी परिशानी होगी दोस्तों तो देखिए अर्थ लिख रखा है मैंने सबसे पहले सकल निवेश के बारे में कि वर्ष के दोरान इस्थेद परिश संपत्तियों तथा माल्स उची स्टॉक को खरीदने के लिए किया गया खर्च मैंने आपको बताई दिया निवेश भी एक तरीके का खर्च है उपभोग भी एक तरीके का खर होता है दोस्तों इसका तो देखिए मैं यहाँ दुवारा से पर देता है इंक्वारी वर्ष के दोरान इस्थे परिंश संपत्यों तथा माल्स उची निवेश को खरीदने पर के जाने वाला खर्च सकल निवेश कहलाता है यानि बहुत ही सिंपल कि सकल निवेश बरबर होत उतना ही देश के लिए फाइदे मंद होता है और सकल लिए जितना कम होगा उतना ही देश के लिए नुकसान दे होता है तो कि दोस्तों निवेश में विर्दी देश के आर्थिक विकास और आर्थिक सन विर्दी की दर को बढ़ने को सूचक होता है दोस्तों अगर एक देश की अर्थ व्यवस्ता में निवेश नहीं होगा तो उस देश की अर्थ व्यवस्ता कुई तरीकी से उन्दे मूग किर जाएगी दोस्तो निवेश एक तरीके का ऑक्सिजन है जो एक अर्थ व्यवस्ता को चाहिए ही चाहिए अभी आप वरत्मान समय में मोधी सरकार की नीतियों के वज़े से ये जो सकल निवेश है और निवन निवेश है लगातार ओंदे मुग गिर रहा है जिसके वज़े से स्टॉक मार्किट ओंदे मुग गिरी भी है दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे देश में बहुत बुरा हाल हो रहा है इस समय हमारा देश बहुत बड़ी आर्थिक मंदी से गुजर रहा है जिसका सबसे बड़ा कारण यही है तो कि हमारे सकल निवेश यानि स्टिर निवेश और माल सुट्य निवेश में बहुत ज़्यादा कमी आ दी है, दोस्तों कमी बहुत तरीके से देश की अर्थवैस्था को प्रभादित करती है, जिसके वज़े से रोज़गार में बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है दोस्तों, अब यहाँ पे हम बात करती है निवल निवेश की, कि भई निवल निवेश क् से पूना स्थापन लागत यानि मुल्य हराश को गटा दे तो हमें निवल निवेश प्राप्त होता है दोस्तों इसको समझने के लिए मैं आपको थोड़ी सा कॉंसेप्ट समझाना चाहता हूं आपको मैंने अभी बताया कि इस ते निवेश में हम बड़ी-बड़ी मशीने ब वहाँ पे लगाते हैं और उनका अनेक वर्षों तक उत्पार्मिन परक्रिया में प्रियोग करके मोटा बैसा बनाती रहते हैं परन्तु दोस्तों हर एक चीज की एक सीमा होती है नैच्रूल सी बात है वो मशीन की भी एक जीवन काल होगा उसका एक समय के बाद वो क्या दोस्तों कमी आएगी और मालीजिया अगर एक लागती मशीन पास साल के लिए हम प्रियोग करते हैं उत्पादन तोस्तों तो पास साल बात हमें नई मशीन चाहिए होगी ना जो उसको रेप्लेस कर ले तो दोस्तों यही बात आपको समझनी है निवेश में देखिए सकल न निवेश इस्ते निवेश और माल सूचे निवेश में होता है प्रंतु दोस्तों जो इस्ते निवेश होता है उसमें वो इस्ते परिज संपत्यों पर के जाने वाला खर्चा होता है और जो हमारी संपत्या होती है उनका हम अनीक बार प्रियोग कर सकते हैं यह तो हम जानती प्रंतु हम उनका बार-बार प्रियोग करेंगे तो उनके मुलने में कमी तो आएगी और उस कमी को जब हम इसमें से घटा देते हैं सकल में से तो हमें प्रात हो जाता है निवल निवेश बहुत ही सिंपल सी बात है दोस्तों जो हमारी घिसावत होती है यानि जो पूरा इस्त विकास है जो आर्टिक संवर्दी की दर है वो क्या है यहां पर लिख रखाए कि सकल निवेश में से माइनस कर दिया जाए मूले हराश इस्थिर पुंजी का उप्रो या पूले स्थापन लागत इन तीनों का दोस्तों मतलब एक ही है इन तीनों का मतलब यही है कि जो इस्थि हमें replace करना पड़ता है तो ये बात तो आपको समझ में आई होगी अब दोस्तों इसको और अच्छी तरीके से समझने के लिए निवन निवेश को और अच्छी तरीके से समझने के लिए आप ये जानिए कि मूले हराश और स्थिर पुंजी का उप्रो या पूले स्थापन लागत, यह क्या होती है, यहां पर मैंने लिख रहता है, बहुत ही इंपोर्टेंट है दोस्तो यह, कि जब स्थिर परिश सपत्यों का मुल्य, निम्लिकित कारणों से होता है, तो उसे मुल राज्थ, यानि यहां पर मुझे लिख रहाता है मैं माँपके चाहिता हूँ, जब इस्तिर परी सपत्यों का मूले निम्लिकित कारणों से कम होता है यानि कम होता है यानि निम्लिकित कारणों से कम होता है तो उसे मूले हराश कहते हैं मूले हराश यानि मूले में कमी आना इस्तिर कुंजी का भोग मतलब जब हम पड़ी इस्तिर पड़ी सपत्यों का लगातार प्रियोग करते हैं तो उनमें कमियां आती रहती है अब दोस्तों तीन बहुती इंपोर्टेंट कारण है ये पहला तो है समाने तूटफूट अब देखें भईया आपकी कोई भी फैक्टरी है उसमें बड़ी बड़ी मशीन है तो भईया उसमें कुछ ना कुछ ना कुछ ना तूटफूट आएगी त्यूकि आप जब उसका बार बार प्रियोग करोगी तो नेच्छल सी बात है उसके rice knit board जो भी चीज है उसमें कुछ ना कुछ तो पैसा कच करते रहना पड़ेगा उसके ways कर रहना पड़ेगा उसमें कुछ ना कुछ तो पैसा कच होता हि ए तो दूसरा point है अकस्मिक खानी की समाननी Capital अब चोटीए मोड तो होते रहती है दोस्टों जैसे माल दीजे कोई बड़ी से मशीन की वो तूट गई उसको रिपेर कराना पड़ेगा तो भई ये तो होता ही रहता है और दूसरा तीसरा प्रत्याक्शित आप्रचलन अब ये प्रत्याक्शित आप्रचलन क्या है जैसे एक्जामपल दू मैं अगर आपको कि देखे अगर रंगीन टेवी आ जाएगा तो ब्लेक और इंवाइट का काम खतम नैचुरल से बात अब देखें अभी मार्केट में स्मार्टफोन आ गए तो आपको कीप एट वाली फोन ज़्यादा चलाता है क्या नहीं न तो देखिए यही है प्रत्याक्षित आप्रचलन यानि मतलग क्या दोस्तो हम यह मानेंगे कि आने वाले समय पे मांग में भी परिवर्टन हो सकता है लोगवाग रंगीन तीवी की मांग करने लगे व्लैके नहीं होता है इसमें मांग में परिवर्टन मांग में परिवर्टन या फिर प्रियोदगी यानि टेक्नोलोजी में परिवर्टन ये जो हमारी टेक्नोलोजी होती है उसमें परिवर्टन ये दोनों चीजों में परिवर्टन है ये पहले सी मानते चलते हैं कि अगर टेक्नोल अप रचलन इन तीनों के कारण इस्तेर परिसुपत्तियों में जो भी कमी होती है उनके मुल्य में उसे ही दोस्तों में इस्तिर पुझी का उभग या मुल्य हराश या पुनै इस्तापन लागत कहते हैं दोस्तों यह बहुत ही important है अब दोस्तों आपको यह बात पता है कि अगर 10 साल तक आप उसका उत्पादन प्रक्रिया में प्रियोग कर रहे हो तो आप 10 साल बात क्या 10 लाग फिद्वरा इखटा करोगे नहीं ना नैशनल से बात है आप जो हर साल पैसा कमाऊंगे उसमें से कुछ ना कुछ अपने लाग के हिस्ते में से आप क्या करोगे आप जोड़ोगे यानि बचत करोगे निगम बचत जिसे कहते हैं आवित्रित लाग जिसे कहते हैं आवित्रित लाग यानि अंडिस्टिबूटेट प जिससे हम 10 साल बाद उस मशीन का पूरा स्थापन कर दे यानि उसे प्लेस कर दे तो मुल्य अरक्षित कोश क्या होता है जो कोश उत्पाद को दुआरा पूरा स्थापन के लिए रखा जाता है तो कि दोस्तों जो भी कंपनियां लाव कमाती है उसमें से थोड़ा अपने जिनकी कीमत भहूँ ज़्यादा होती है उनको रिप्लेस करने के लिए भी करती है अगर ऐसा नहीं करेगी कंपनियां तो दोस्तों उनकी उत्पादन प्रक्रिया प्रभावित हो गी उत्पादन कम होगा उनका प्रोफित कम होगा और वो लॉस उठाने लगेंगी और लास् वादाईं आ जाती हैं प्राक्तिक हापदाईं आ जाती हैं से बाढ़ भुसकलन खुछ भी इंसे अगर कोई मशीनों का नुक्सान होता है तो उसे दोस्तों मुले अराश में नहीं लेंगे उसे पूंजी खानी कहेंगे पूंजी खानी ये बात आप ध्यान रखना दोस्तों तो दोस्तो ये था मेरा एक बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो में उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छा लगा होगा और आगी के वीडियो भी मैं आपको ऐसी बताऊँगा भले ये वीडियो थोड़ा लंबा बनाए बढ़ मैं चाहता था कि मैं आपको जादा तक एक ही वीडियो में इस हारी बाते समझाओं अगर आपको ये मेरा प्रियास अच्छा लगाए तो इसे लाइक करना शेयर करना और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमें सस्काइब करना बिल्कि भी ना भूए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में ज है है है?